तो दोस्तों अब से कुछ टाइम पहले मैंने wow tech की कम्युनिटी पे एक पोल चलाया था जिसमें मैंने ये लिखा था कि मेरी नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर होनी चाहिए। मैंने वहाँ पर कुछ पांच टॉपिक्स भी दिए थे। सबसे पहला जो टॉपिक है how to manage YouTube channel, जिसमें तेरह परसेंट लोगों ने वोट किया था। और एक है how to earn money online, जिसपे अट्ठारह परसेंट लोगों ने वोट किया था। और तीसरा था how to increase views, जिसपे पाँच परसेंट लोगों ने वोट किया था। एक था how to grow YouTube channel, जिसपे छप्पन परसेंट लोगों ने वोट किया था। How to increase impressions, जिसपे आठ परसेंट लोगों ने वोट किया था। ठीक है, तो यहाँ पर how to grow YouTube channel पे मतलब 56% लोगों ने वोट किया था। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि how to grow YouTube channels. तो बने रहे वीडियो में एंड तक, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो बिगनर्स होते हैं यूट्यूब पर, जो नए नए आते हैं, ठीक है, उनके माइंड में ये सवाल रहता है कि भाई हम अपने चैनल को कैसे ग्रो करें। वैसे तो मैं पांचों के पांचों टॉपिक्स पर वीडियो बनाऊंगा, लेकिन अभी जिस पे 56% लोगों ने वोट किया है वो ज़्यादा मैटर करती है। तो मैं आज आपको वही बताने वाला हूँ कि आप अपने चैनल को कैसे ग्रो कर सकते हैं। अगर जो मेरे को स्टार्टिंग से और अब तक फॉलो कर रहे हो तो आप देख सकते हैं व्यूज़ में भी और हर तरह से चैनल ग्रो हो रहा है। ठीक है, आपने मेरा पुराना सेटअप देखा होगा और अब ये नया वाला सेटअप देखा होगा, तो आपने कहीं ना कहीं ये तो देख ही लिया होगा भाई धीरे धीरे कैसे ग्रो कर रहा है बंदा। ठीक है, और आज मैं आपको भी ग्रो किस तरह से कर सकते हैं अपने चैनल्स को, वो भी मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। ठीक है, तो सबसे पहले आपके लिए ये है कि आप जो अपना सबसे पहले आपको एक निश चुनना है अपना। आप जो गलती कर रहे हैं, आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी। आपको सबसे पहले मैं गलती बता देता हूँ, वो गलती क्या है आपकी। मैं बहुत सारे यूट्यूबर्स का जो क्रिएटर्स हैं, जो नए नए जो जिनको जो बिगनर्स हैं, उनके जो मैं उनके चैनल्स पर जा कर के देखता हूँ ना भाई, मुझे ये नहीं समझ में आता ये किस कैटेगरी का चैनल है। ठीक है, तो सबसे पहले जो पहला पॉइंट आता है मेरा, अपनी कैटेगरी को चूज़ करना यार। सबसे पहले आप अपनी नीश को फाइंड करो, रिसर्च करो चैनल बनाने से पहले कि हम किस कैटेगरी में ज़्यादा अच्छे से प्रेजेंट कर सकते हैं अपने आप को, हम अच्छे से एंटरटेनमेंट कर सकते हैं, हम लोगों को हंसा सकते हैं, या हम लोगों को रुला सकते हैं, या हम लोगों को सीरियस कर सकते हैं, या हम लोगों को ज्ञान दे सकते हैं, technology में हम आप लोगों को बता सकते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना नीश फाइंड कर लेना है चैनल क्रिएट करने से पहले। उनके चैनल पे मैं भाई ये सब जितने भी मैंने आपको टेक्निकल्स के जितने भी नाम गिनवाए ना चैनल्स की कैटेगरीज के, सब के सब उसमें पड़े रहते हैं। तो ऐसे ऑडियंस नहीं आती है। ठीक है, आपको अपनी एक टारगेटेड ऑडियंस कैसे बनानी है वो आपको वो मैटर करती है आपके नीश पर। आपका जिस भी नीश से आपका चैनल बनेगा, आप वो वही ऑडियंस आपको सब्सक्राइब करेगी। ठीक है, वही ऑडियंस आपको फॉलो करेगी। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं बहुत मैटर करती है ये सब चीज़ें। तो आपको जब आप अपना नीश चुन लोगे, उस नीश के अकॉर्डिंग आप अपना लोगो तैयार करोगे, उस नीश के अकॉर्डिंग आप अपना चैनल आर्ट तैयार करोगे, फिर आपकी जब आप भी जब भी कोई आपके चैनल पर विजिट करेगा उसको लगेगा हाँ भाई ये टेक्निकल से रिलेटेड आपका चैनल है, ये आपका गेमिंग से रिलेटेड आपका चैनल है या एंटरटेनमेंट से रिलेटेड आपका चैनल है, तो उसको कहीं ना कहीं पता चल जाएगा। और आपकी वीडियोज़ के अंदर अगर आपने मेहनत कर रखी है भाई, अपने प्रेजेंटेशन में मेहनत कर रखी है, अपने एडिटिंग में आपने मेहनत कर रखी है, तो ज़रूर वो आपको सब्सक्राइब करेगा। आप ये मत सोचो कि भाई मेरा स्टार्टअप है तो लोग मुझे सब्सक्राइब नहीं करेंगे। नहीं, अगर आप अच्छा कंटेंट दे रहे हो तो भाई आपको कोई भी सब्सक्राइब कर सकता है, ठीक है। अगर मुझे आपकी वीडियो अच्छी लग रही है भाई, मैं करता भी हूँ लोगों को सब्सक्राइब जिनकी वीडियो मुझे अच्छी लगती है। अगर बिगनर्स से मुझे सीखने को मिल रहा है तो भाई मैं वहाँ से भी सीखता हूँ। ज़रूरी नहीं है कि मैं बड़े यूट्यूबर्स को फॉलो करूँ, मैं उन्हीं मैं उनको सब्सक्राइब करूं, मैं वहां से सीखूं। अगर कोई छोटा क्रिएटर्स जो बिगनर्स है वो अच्छी बात बता रहा है तो मैं वहां से भी सीख लेता हूं भाई। तो आपके अंदर भी ये सब चीज़ें होनी चाहिए। आप ये जो गलती करते हो, आप किसी भी वीडियो को चला करके सिर्फ एक मिनट देखते हो, दो मिनट देखते हो, देखते नहीं। अगर आठ ही मिनट की वीडियो है ना तो भाई आठ मिनट की अगर पूरी वीडियो देखोगे आप तभी आपके समझ में आएगा पूरी वीडियो। ऐसे तो आप स्टार्टिंग में एक डेढ़ मिनट देखोगे, जज करके भाग जाओगे, अरे कुछ नहीं बता रहा ये तो ऐसे ही टाइम पास कर रहा है। नहीं दोस्त, टाइम पास नहीं कर रहा, वो अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा है। एक बार वीडियो को आप पूरी तो देखो, तभी तो समझ में आएगा कि क्या बता रहा है। ये हर यूट्यूबर के साथ करते हो आप, मेरी नहीं साथ करते, हर यूट्यूबर्स के साथ करते हो। हर यूट्यूबर्स की ये शिकायत है आप लोगों से कि आप वीडियो को पूरा नहीं देख सक देखते, इस वजह से आपकी कुछ भी समझ में नहीं आता, बस क्वेरी करते रहते हो आप, मतलब कमेंट्स करते रहते हो कि सर ये नहीं हो रहा, sir videos watch watch time नहीं आ रहा, हमारे पास व्यूज़ नहीं आ रहे, हमारे पास इंप्रेशंस नहीं आ रहे। भाई इंप्रेशंस कैसे आएंगे जब आप लोगों की वीडियो पूरी नहीं देखोगे, आप लोग उनका तरीका ही नहीं सीखोगे, तो आपके पास व्यूज़ कहाँ से आएंगे यार। जब तो आपको ये सब चीज़ें फॉलो करनी है भाई, अपना निश चुनना है। निश के बाद आपको आपका जो वीडियो का जो प्रेजेंटेशन है, वीडियो की जो एडिटिंग है, आपको वो अच्छी करनी है। उसके बाद मैटर करता है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी से आप वर्क करोगे, ऐसा नहीं है कि भाई आप दो महीने वर्क करोगे और आप फिर सोचोगे कि यार व्यूज़ नहीं आ रहे तो हम चैनल छोड़ देते हैं। आप चैनल छोड़ देते हो, मुझे पता है आपने चैनल छोड़े भी हुए हैं। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो हो सकता है आप अपना चैनल छोड़े बैठे हो, लेकिन फिर आपको कोई ऐसी वीडियो मिलेगी कि यार बंदा में दम है और अच्छी बात बता रहा है और हम भी अपना चैनल फिर से हम शुरुआत कर सकते हैं। फिर आप दो महीने के बाद शुरुआत करोगे उसी चैनल की, फिर आपके माइंड में आएगा कि यार अगर काश हम इस चैनल चैनल को पहले से ही कंटिन्यू करते होते, आज हमारे व्यूज़ डबल हो जाते। तो ये कहीं ना कहीं माइंड में रहता है दोस्तों। और वैसे भी, भी लॉकडाउन का समय चल रहा है और लॉकडाउन दिल्ली में तो वीकेंड चल रहा है और हो सकता है यूपी में भी हो जाए बार इतवार का। तो आप बहुत मेहनत करो यार। लोग मतलब पिछले लॉकडाउन में बहुत यूट्यूबर्स ने अपना मतलब मेहनत करके YouTube Channel को उठाया है, तो कहीं ना कहीं आपके मन में मल, मलाल था यार काश हम भी मेहनत कर लेते लॉकडाउन में। तो भाई फिर से आपको मौका मिल रहा है वर्क करने का, तो आप करो भाई वर्क। जब तक आप अपने आप को सेटिस्फाई नहीं करोगे, जब तक आप खुद से सेटिस्फाई नहीं होंगे अपनी वीडियोस में, अपनी एडिटिंग में, अपने सेटअप में, जब तक आप खुद सेटिस्फाई नहीं होगे तो आप दूसरों को सेटिस्फाई कैसे कर पाओगे भाई।
सब सबसे पहले आपको हर चीज़ में खुद से सेटिस्फाई होना है कि भाई मैं अच्छी वीडियो बना रहा हूँ अपने लेवल से, मैं हर चीज़ खुद अपने लेवल से मैं सब कुछ अच्छा कर रहा हूँ। जब तक आप खुद सेटिस्फाई नहीं होंगे ना, तब तक आप दूसरों को सेटिस्फाई नहीं कर सकते, ठीक है। मैंने अभी कुछ टाइम पहले एक और पोल चलाया था, मैं आपको बता देता हूँ क्या पोल है वो। आप सब अपने YouTube चैनल पर कितनी परसेंट मेहनत करते हो? पता लोगों ने जो जीरो परसेंट है उस पर भी सोलह परसेंट मतलब लोगों ने वोट किया है। जो जीरो परसेंट लिखा हुआ था मैंने, एक यहाँ पे पच्चीस परसेंट, एक पचास परसेंट, पिछहत्तर परसेंट और सौ परसेंट। सो जो जीरो परसेंट है उस पर भी सोलह परसेंट लोगों ने वोट किया हुआ है, ठीक है। और जो पच्चीस परसेंट है, आठ परसेंट लोगों ने, पचास परसेंट सात परसेंट लोगों ने, और पिछहत्तर परसेंट ग्यारह परसेंट लोगों ने, और पिछहत्तर और सौ परसेंट सत्तावन परसेंट लोगों ने। मतलब यह है कि जो पचास परसेंट लोग हैं वो सात परसेंट लोग भी मतलब पचास परसेंट अपने आप को सेटिस्फाई नहीं कर पा रहे। तो कहीं ना कहीं अपनी चीज़ों से सेटिस्फाई हो जो आप वर्क कर रहे हो। और अब तीसरा पॉइंट मेरा ये है कि आप जब वीडियो बनाते हो एक बार उस पर रिसर्च कर लिया करो, ठीक है। रिसर्च करोगे तो आपको कुछ नई सीखने को मिलेगा, रिसर्च करोगे तो आपको कुछ नई पॉइंट सीखने को मिलेंगे, अपनी ऑडियंस को बताने के लिए मिलेंगे। जो भी आप स्क्रिप्ट तैयार कर रहे हो, किसी से भी, किसी भी नीश की हो, तो आप एक बार उस पर वीडियो देख लिया करो कि भाई और लोगों ने किस तरह से वीडियो बनाई है, किस तरह से उसमें क्या क्या पॉइंट्स उसमें ऐड किए हुए हैं, फिर आप उसको अपनी वीडियोस में ऐड कर लिया करो। कुछ नई ट्रिक आपको सीखने को मिलेगी वहाँ से, कुछ नए वर्ड्स ऐड ऑन कर लिया करो उसमें, जो आपकी वीडियोस को लोग देखना शुरू करें, ठीक है। तो before publishing and before shooting आपको अपनी एक बार वीडियोस को देख लिया करो, मतलब बिफोर शूटिंग आप एक बार रिसर्च कर लिया करो उसी सेम टॉपिक पर, जिस भी टॉपिक पर आप वीडियो बना रहे हो। दोस्तों आपके अंदर पेशेंस होना भी बहुत ज़रूरी है। जब आपको लगता है हम सारे काम अच्छे कर रहे हैं और अच्छा एडिटिंग कर रहे हैं, अच्छी कंटेंट दे रहे हैं लोगों को, और आपको लगता है कि व्यूज़ नहीं आ रहे, तो भाई उसके लिए आपको पेशेंस रखना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है। क्योंकि भाई मेरे को एक साल हो गया यूट्यूब पे वर्क करते करते, और मेरे अब मेरे व्यूज़ हंड्रेड प्लस पहुँच रहे हैं धीरे धीरे, इतने टाइम मेहनत करने के बाद, ठीक है। तो आप तो फिर भी दो से तीन महीने के बाद आप सोचते हो यार व्यूज़ नहीं आ रहे, तो आप डिमोटिवेट होकर के चैनल को छोड़ देते हैं। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना, आपको कंसिस्टेंसी से वर्क करना है। और अगर आपको चैनल को ग्रो करना है जल्दी से जल्दी, तो भाई आपको डेली वीडियो डालनी पड़ेगी। अगर टैक्स रिलेटेड है, आप जिस भी टॉपिक पर वीडियो बना रहे हो, आप अपनी नीश के चैनल्स को फॉलो करो और उनको देखो वो क्या कर रहे हैं, आपको उनसे बेहतर करने की जरूरत है अगर आप अपने चैनल को जल्दी ग्रो करना चाहते हो, ठीक है। और दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.